Everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो भाई आप सभी की डिमांड पर आप सभी की प्यारी सी दीदी आप सभी के लिए लेकर आ चुकी है हाई एंड का राउंड टू के बारे में इंफॉर्मेशन। तो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में जो है हेलो हाई कर दो, गुड मॉर्निंग कर दो, जो भी आप बोलना चाहते हो। जल्दी से मुझे बताओ कि आप सभी जो है कितना वेट कर रहे थे इस वीडियो का। और वो तो मेरे को पता चल चुका है क्योंकि मेरे कमेंट बॉक्स इतना भर गया था, इंस्टाग्राम पे कॉल्स आ रही हैं बच्चों की। मतलब मैं जैसे ही कुछ भी स्टोरी अपलोड कर रही हूँ मेरे को इतने सारी कॉल्स रिसीव हो रही हैं, मेरे पास इतने सारे मैसेजेस आ रहे हैं। तो फिर मैं हर बच्चे को कॉल का रिप्लाई तो नहीं दे सकती ना, ऑब्वियसली मेरी भी पर्सनल लाइफ है, तो मैं हर बच्चे को कॉल पर तो नहीं बता सकती। इसलिए मैं आप सभी के लिए वीडियो लेकर आ गई हूँ। आप सभी की प्यारी खुशी दीदी आप सभी के लिए वीडियो लेकर आ गई। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स में, साथ ही कमेंट करके बताना भाई कि आप सभी की कितनी तैयारी चल रही है राउंड टू की। अच्छा, आज हम बात करेंगे कि जो आपका Class 9th है राउंड टू का, उसके लिए हाई एंड के प्रोजेक्ट को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इसकी जो इंस्ट्रक्शंस है वो भी आती ही होंगी थोड़े टाइम बाद, तो उसको भी आप सभी देख लेना। सबसे पहले आज हम बात करते हैं आपके प्रोजेक्ट के बारे में। बच्चों को प्रोजेक्ट को लेकर बहुत मतलब ऐसे खलबली सी मची हुई है कि वही प्रोजेक्ट जो है मैम, और बहुत से बच्चों ने तो मुझे ये भी बताया कि मैम हमने शॉपिंग करनी भी शुरू कर दी। तो देखो इतनी जल्दबाजी मत करो, आराम से सुकून के साथ अच्छे से बनाओ। मतलब ये है कि बिल्कुल अपने आप को फ्री नहीं छोड़ना कि भाई हमारा एग्जाम अगर इस डेट को है तो हम उसे एक दिन पहले बनाएंगे, ऐसा मत करो, लेकिन आराम से बनाओ, क्योंकि ये बोला जाता है कि जल्दी का काम जो है वो हमेशा ख़राब होता है, है ना। तो आराम से बनाओ और इतनी मतलब इतना स्पीड रखो कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो आपके एंड जो राउंड टू है उससे एक दिन पहले अच्छे से कंप्लीट हो जाए। और साथ ही साथ अपने जो INTERVIEW है उसकी भी प्रिपरेशन करते रहो। और INTERVIEW की प्रिपरेशन करने के लिए मेरे ख्याल से आप सभी के लिए एक वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी, जिसका मैं यहाँ पे फोटो जो है लगा दूंगी, उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे दूंगी, तो वहाँ से जाके उसे ज़रूर देखना, आप सभी के लिए ही बनाई गई है वो वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रोजेक्ट को लेकर। ओके, सो हमारे पास एडमिट कार्ड में सेट बी में दिया हुआ है आपके सभी प्रोजेक्ट्स, और आपको पता होगा कि जितनी भी एक्टिविटीज़ दी हुई हैं उसमें से कोई भी एक एक्टिविटी आपको बनाकर लेकर जानी है, ठीक है। तो प्रोजेक्ट्स जो है इसमें आपको बहुत सारे टाइप्स के प्रोजेक्ट्स दिए हुए हैं। टोटल आपके सिक्स प्रोजेक्ट्स दिए हुए हैं आपको, और कोई भी आपको एक बनाकर लेकर जाना है, और सारे के सारे काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, मैंने देखा और मुझे ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगी, सही बताऊँ तो। तो आप सभी आसानी से बना सकते हो। जो आपका पहले वाला है ना, ये वाला create a sustainable alarm clock, आपको जो है एक अच्छी सी अलार्म क्लॉक जो है उसको क्रिएट करना है। देखो यहाँ पर आपको अलार्म क्लॉक करना है, ना कि खाली क्लॉक। सिंपल क्लॉक होती है जिसमें कि हमारा जो नीडल होती है, सुई होती है, वो घूमती रहती है और उसमें टाइम दिखता रहता है। आपको यहाँ पर क्रिएट करनी है अलार्म, यानी कि आप जब सुबह उठते हो तो अपने फ़ोन में अलार्म लगाते हो ना, तो उसी तरीके से पहले के आपने देखा होगा डोरेमोन में देखा होगा कि नोबिता जो है अलार्म बॉक्स जो है, सॉरी अलार्म क्लॉक जो है उसको रखता है सोते हुए अपने साइड में और फिर भी नहीं जगता है, वो बजती भी रहती है, है ना, ऐसा देखा होगा ना। तो इसी तरीके से मार्केट्स में भी काफ़ी सारे अलार्म क्लॉक आपको मिलती भी हैं देखने को, लेकिन यहाँ पर मार्केट वाली यूज़ नहीं करनी है, ये चीज़ याद रखना। चलो अब देख लेते हैं कि हमें अपनी अलार्म जो क्लॉक है उसको किस तरीके से अच्छा और बेहतरीन बनाना है। टास्क आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि आपको जो है अलार्म क्लॉक जो है वर्किंग बनानी है। वर्किंग बनानी है मतलब कि वो काम करती हुई होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई आप पेपर की सिंपल बना के ले गए हो और ड्रॉ करके ले गए हो और वहाँ पे आपको पकड़ा दी जाएगी आपको कि लो भाई हमने तो बना दी। मतलब ये मत करना कि हमें अपना काम निपटाना है और जल्दी जल्दी कर दिया। यहाँ पर इस ये जो प्रोजेक्ट है इसी से आपको जो है ये पता चलने वाला है, इसी के बेसिस पर आपका सिलेक्शन भी होने वाला है, ये चीज़ तो आपको पता होगी, ठीक है। तो आपकी जो अलार्म क्लॉक है वो क्या होनी चाहिए, वो इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट से कंबाइन हुई होनी चाहिए। जैसे कि इन्होंने बताया कि आप जो है अपने अलार्म क्लॉक में एलईडी लाइट्स का यूज़ कर सकते हो। अब एलईडी लाइट्स जो है होती क्या है एग्जैक्टली, जैसे ही हम दिवाली वगैरह आती है या कोई भी किसी के घर में शादी होती है तो हम लाइट्स का यूज़ नहीं करते हैं, उन लाइट्स में जो छोटे छोटे बल्ब्स होते हैं ना उनका यूज़ किया जाता है, तो उसी को एलईडी लाइट्स बोल दिया जाता है, ठीक है। उनका यूज़ आप कर सकते हो जिससे कि आपकी अलार्म जो क्लॉक है वो बहुत अच्छा और एस्थेटिक लगेगा देखने में। तो कलर कॉम्बिनेशन भी अच्छा लेना, ऐसा मत लेना कि वो ज़्यादा आँखों में चुभे, तो थोड़ा ध्यान से और ढंग का लेना, ठीक है। तो एलईडी लाइट्स का आप यूज़ कर सकते हो। अब एलईडी लाइट्स का यूज़ करने के लिए आपको पूरा एक सर्किट बनाना पड़ेगा अलार्म क्लॉक में, तो थोड़ा सा तो मुश्किल होगा, I know थोड़ा सा मुश्किल होगा, बट आप लोगों को मेरे ख्याल से साइंस में प्रोजेक्ट भी मिला होगा इलेक्ट्रिक सर्किट बनाने का, मेरे टाइम पे मुझे मिला करता था, बट <laughs> मेरे को इतना मतलब मज़ा नहीं आता था बनाने में, लेकिन फिर भी मैं बनाती थी क्योंकि नंबर तो भाई सबको चाहिए ना, तो ये रहता है। तो आपको सर्किट बनाना अच्छे से आना चाहिए और किस तरीके से आप उसको अपने अलार्म क्लॉक में इंसर्ट करोगे ताकि वो बाहर ना दिखे, तो वो भी आपको करना है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बताया कि वो environmental awareness to build an alarm clock powered by a sunlight और अ काइनेस्थेटिक एनर्जी मूवमेंट। आप क्या कर सकते हो, कोई ऐसी अलार्म क्लॉक बना सकते हो जो कि किससे चार्ज अप हो रही है, सनलाइट से या फिर कोई भी काइनेस्थेटिक एनर्जी से चार्ज अप हो रही है और वो मूव कर रही है। यानी कि ज़रूरी नहीं है आपको जो है उसमें कोई स्विच वगैरह का ही यूज़ चाहिए या इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ चाहिए। जैसे कि सिंपल हम सर्किट को जोड़ देते हैं तो हमारी एलईडी लाइट्स जो है ऑन हो जाती है। कुछ इस इसी तरीके से आपकी साउंड्स का भी रहता है। तो ये सारी चीज़ें आप जो है बहुत अच्छा आप सभी के पास सोर्स है एक आपका फ़ोन, इस फ़ोन को उठाओ और इसमें जो है गेम्स खेलने की बजाय अपने यूट्यूब को खोलो, उसमें सर्च करो कि आप किस तरीके से एक वर्किंग अलार्म क्लॉक जो है बना सकते हो, और फिर उसी तरीके की उससे थोड़े से डिफरेंट ऑल्सो, क्योंकि हो सकता है कि सभी उसमें से कॉपी कर लें, तो थोड़ा सा उसमें डिफरेंट रखना अपना और उसको बना सकते हो। मतलब देखो पहले चीज़ों को, बिना देखे करोगे तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई गई है। और फिर इन्होंने बताया है कि जिससे कि आपको जो है एक साउंड इफेक्ट का भी यूज़ करना है, जो कि आपने जो भी टाइम फिल किया है उसमें, मतलब जो भी टाइम उसमें भरा है अलार्म क्लॉक में, उसी टाइम पर वो साउंड जो है बजने लग जाएगी, जिससे कि आप जो है पीसफुली उठ सकते हो। और साउंड ऐसी नहीं होनी चाहिए कि वो हमारे कानों को ही मतलब कानों के पर्दों को फाड़ दे, ऐसा नहीं होना चाहिए। साउंड काफ़ी पीसफुल होनी चाहिए कि अगर हम नींद में से उठ रहे हैं तो ऐसा हो कि हम उठ भी जाएँ और वो साउंड ठीक भी हो, मतलब ऐसा ना हो कि वो बहुत लाउड है या वो बहुत ही कम है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इन्होंने कुछ आपको गाइड करने के लिए कुछ प्रॉम्प्ट्स दिए हैं सिंपली। तो देखो यहाँ पर जो प्रॉम्प्ट्स दिए गए हैं उनका आप यूज़ कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो मटेरियल रिक्वायर्ड है वो चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो, मतलब जो भी आपको अपने अपने घर में कोई ऐसी चीज़ मिल रही है जिसका आप यूज़ कर सकते हो, वेस्ट मटेरियल से बना सकते हो, तो आप बिल्कुल बना सकते हो। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए इसके लिए, तो ये सब कुछ आप सर्च करोगे। कॉस्ट इफेक्टिव डिज़ाइन कि आप किस तरीके से अपने अलार्म क्लॉक को डिज़ाइन करो कि वो जो है ज़्यादा महंगी ना हो, मतलब कि ऐसा ना हो कि वो आपके लिए महंगी पड़ जाए, ठीक है। कि चलो भाई सौ दो सौ का खर्चा आता है ये ठीक है, लेकिन अगर उसमें हज़ार दो हज़ार का खर्चा आ गया है तो वो जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, है ना। तो थोड़ी ऐसे डिज़ाइन करनी है। सस्टेनेबिलिटी उसकी होनी चाहिए। सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है कि टिकाऊ होनी चाहिए, दिखने में भी सुंदर हो और ऐसा ना हो कि वो काम कुछ ना कर रही हो। तो दोनों चीज़ें होनी चाहिए कि दिखने में सुंदर हो, काम भी अच्छा कर रही हो, कॉस्ट इफेक्टिव ना हो ज़्यादा, ठीक है। और ड्यूरेबिलिटी का मतलब होता है कि वो काफ़ी लंबे टाइम तक चल सके, मतलब ऐसा ना हो कि मैंने आज यूज़ किया तो कल वो ख़राब हो गई, ठीक है। ये तरीका है यहाँ पे बोला हुआ है आपको। तो इस तरीके की आपको बनानी है। इससे जो है अलार्म क्लॉक जो आप डिज़ाइन करोगे इससे आपकी क्रिएटिविटी टेस्ट की जाएगी कि आपकी फंक्शनैलिटी कैसी है, ड्यूरेबिलिटी कैसी है आपके अलार्म क्लॉक की, सस्टेनेबिलिटी कैसी है आपके अलार्म क्लॉक की, ठीक है। और ये सब जो you may need to make adjustments to your design based on the results of your testing. आप जो अपने डिज़ाइंस को क्या कर सकते हो, उनका टेस्टिंग करने के बाद उसको दो, मतलब ऐसा ना करना कि सीधे आप वहीं पे जाके दिखा रहे हो, अपने घर पे भी एक बार टेस्ट करके उसको देख लेना। और ऐसी चीज़ों में मैं सही बताऊं तो एक दो बार चीज़ें बिगड़ती भी हैं, बट अपनी तरफ से बिल्कुल बेस्ट बनाकर लेकर जानी है, ठीक। और ऐसा ना करना कि बाहर की मार्केट की खरीद दो, वो गलत हो जाएगा। किसी दूसरे बंदे की हेल्प ले रहे हो, किसी दूसरे अपने फ्रेंड की हेल्प ले रहे हो, या अपने पेरेंट्स को दे दिया कि भाई मेरे को तो आता नहीं है, बहन भाई को दे दिया कि आप कर दो, तो ये भी नहीं करना है, ठीक है। उनकी थोड़ी बहुत हेल्प ले सकते हो, बट ऐसा नहीं करना कि आप सारा ही कुछ उनसे बनवा लो, वो चीज़ कहीं ना कहीं पता चल जाती है, ठीक। नेक्स्ट है।
इन्होंने एक्सपेक्टेड आउटकम्स लिखा है, यानी कि ये SOSE वाले जो हैं आपसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि आपका जो अलार्म क्लॉक का मॉडल है वो एग्जैक्टली हो, मतलब कैसा हो सकता है या फिर बच्चे कैसा कैसा बना सकते हैं। तो इनकी एक्सपेक्टेशंस आपसे ये है कि आपका मॉडल थ्री डी होना चाहिए, थ्री डायमेंशनल होना चाहिए, innovative alarm clock using different materials, उसमें डिफरेंट मटेरियल्स यूज़ होने चाहिए जैसे कि electronic sensors, electronic components, cardboard, newspaper, other waste material, ठीक है, that are easily available at home. ये जो है आसानी से आपको आपके घर पे मिल जाएंगे, ठीक। Please feel free to use any innovative technology sensors that can be incorporated into your prototype. Student will be assessed on the creative handling of the material to make the product. इन्होंने बोला है कि आप बिल्कुल फ्रीली जो है अच्छी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, सेंसर्स का यूज़ करके अपना जो ये मॉडल है उसको प्रिपेयर कर सकते हो। साथ ही आपकी यहाँ पर जो है क्या असेस की जाएगी, आपकी यहाँ पर क्रिएटिविटी असेस की जाएगी आपके मटेरियल को देख करके आपने किस तरीके का मटेरियल यूज़ करके कैसा प्रोडक्ट उनको दिया है, ठीक, ये चीज़ है। देखो वीडियो ऑब्वियसली थोड़ी सी लॉन्ग होगी क्योंकि मैं बहुत खोल कर और बहुत अच्छे से बता रही हूँ, तो ये चीज़ मेरे ख्याल से करनी भी चाहिए मुझे, क्योंकि हर बच्चे के लिए हो सकता है कि कोई कोई प्रॉम्प्ट को यूज़ करे, कोई किसी दूसरे प्रॉम्प्ट को यूज़ करे, इस तरीके से। तो सेकंड प्रॉम्प्ट आपको दिया हुआ है create a budget for a class trip. एक क्लास ट्रिप जा रही है उसके लिए बजट तैयार करना है। यहाँ पर इन्होंने टास्क दिया है imagine your class of thirty students is going on a three day trip to a hill station in April 2024। क्या हो रहा है कि आपकी एक तीस बच्चों की क्लास है जो कि तीन दिन के लिए कहाँ जा रही है, हिल स्टेशन पर जा रही है अप्रैल में 2024 में। As the head of the finance club you have to plan the entire trip. आप जो है फाइनेंस क्लब के हेड हो तो आपको जो है सारा जो ट्रिप है उसको प्लान करना है। Create a budget that includes the cost of expenses that might be incurred. इन्होंने बोला है कि आपको एक बजट जो है उसको तैयार करना है जिसमें कि आपके सारे एक्सपेंसेस जो है वो जुड़े हुए हैं, सारे खर्चे जुड़ेंगे हर बच्चे के, ठीक है, इस तरीके से। तो देखो मतलब टोटल आपको निकालना पड़ेगा वो, ठीक। तो दिया हुआ है सम पॉइंट्स दिए हुए हैं आपको यहाँ पर बजट को रिक्रिएट करने के लिए। फर्स्ट दिया हुआ है आपको choose a destination for a visit considering travel time, cost of living, cultural attractions, weather etcetera. आपको जो है एक ऐसी डेस्टिनेशन को चूज़ करना है, हिल स्टेशन की चूज़ करना है, ये चीज़ याद रखना, हिल स्टेशन की कोई ऐसी डेस्टिनेशन को चूज़ करना है जिसको आप जो है अपने क्लास को लेकर जा रहे हैं, ठीक है। उसके लिए आपको ट्रैवल का टाइम देखना होगा और कॉस्ट ऑफ लिविंग देखना होगा कि वहाँ पर रहने का खर्चा कितना आएगा, रुकने का खर्चा कितना आएगा, वहाँ का कल्चर एंड अट्रैक्शन कैसा होता है, वेदर कैसा होता है, ये सब चीज़ें आपको वहाँ पर मैंशन करनी पड़ेगी, ठीक। उसके बाद <clears throat> जैसे कि हिल स्टेशन में शिमला ले सकते हो, ठीक है, इस तरीके से ले सकते हो, मनाली ले सकते हो, नैनीताल ले सकते हो, इस तरीके से। तो ये मैंने दो तीन एग्जाम्पल्स आपको दे दिए हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर आपको दिया हुआ है कि आप तीन दिन के लिए ट्रिप लेकर जा रहे हो तो तीन दिन के लिए ट्रैवल का खर्चा कितना आएगा, क्योंकि भाई आने जाने में भी टाइम तो लगेगा ना, उसमें रहने के लिए कितना खर्चा आएगा, बच्चों को सड़क पर थोड़ा ना रखोगे, होटल्स में ही तो रखोगे या फिर कोई रिजॉर्ट होगा उसमें रखोगे, ठीक। तो इस तरीके से आपको पूरा का पूरा बजट रेडी करना है। फिर बताया calculate the cost of lodging, food and activities for each day as per the trip length. इन्होंने बताया कि तीन दिन का आपका ट्रिप है बच्चों का, कितने, तीस बच्चों का, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जो है ये भी तैयार करना पड़ेगा कि उन बच्चों का जो जितना भी मतलब लगेज वगैरह होगा या कुछ वो लेकर जा रहे हैं उसका कॉस्ट कितना रहता है, या फिर फूड एंड एक्टिविटीज़ जो आप वहाँ पर करवाओगे, मतलब अब अगर ट्रिप पर जा रहे हो तो वहाँ पर खाली घूम कर थोड़ी ना आओगे। अगर हिल स्टेशन की बात करें तो काफ़ी अच्छी अच्छी वहाँ पर एक्टिविटीज़ होती हैं, बच्चे वो भी करना चाहेंगे, तो उनका खर्चा कितना आएगा, प्लस में जो फूड होता है पर डे, पर डे के अकॉर्डिंग देखना है, तीन दिन है तो हर एक दिन एक्टिविटीज़ का और खाने पीने का कितना खर्चा आएगा वो भी कंक्लूड करना है। और खर्चा ऐसा ना करना कि भाई आप उसको दस लाख बना दो, इतना भी मत कर देना क्योंकि इतना खर्चा नहीं होता है, ठीक। Calculate transportation cost for a travel to the place. तो यहाँ पर जो ये भी बोला गया है कि आपको जो है ट्रैवल का कॉस्ट देखना पड़ेगा कि कितना खर्चा पड़ेगा, भाई आप कहाँ से कहाँ जा रहे हो, उसके लिए आप कोई ट्रांसपोर्ट का भी तो यूज़ करोगे, आप बस का यूज़ करोगे, है ना, तो उसका खर्चा कितना आएगा, ठीक, ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। और एस्टिमेट फूड कॉस्ट, फूड के लिए कितना खर्चा दोगे, planning activities for a trip उसके लिए कितना, such a visiting museums, hiking और अटेंडिंग कॉन्सर्ट्स। भाई वहाँ पर आप स्कूल को लेकर जा रहे हो तो वहाँ पर म्यूजियम्स को भी दिखा सकते हो, हाइकिंग भी हो सकती है, या फिर कोई कॉन्सर्ट्स जो है उसको भी अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इन सब की एक्टिविटीज़ का कितना खर्चा आएगा, क्योंकि देखो पर पर्सन कुछ टिकट होती है और बच्चों के लिए थोड़ी माफ़ भी होती है टिकट, है ना। स्कूल के बच्चों के लिए ऐसा होता है कि अगर नॉर्मल पर्सन के लिए हंड्रेड रुपीज़ है तो स्कूल के बच्चों के लिए फिफ्टी होगी, इस तरीके से टिकट्स होती हैं किसी भी जगह की, तो वो सब आपको अपने दिमाग से सोचना है। उसके बाद है इंक्लूड अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस, और कुछ कुछ खर्चे भी होते हैं भाई, एक्स्ट्रा खर्चे भी होते हैं, है ना। ऐसा भी होता है कि किसी बच्चे को मानो चोट वगैरह लग गई तो उसके लिए भी पहले से आपको प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा ना, या फिर आपकी बस वगैरह ख़राब हो गई रास्ते में तो उसके लिए भी प्रिपेयर होना पड़ेगा, या फिर वहाँ पे जो एक्टिविटीज़ हैं वो मान लीजिए कि ज़्यादा एक्टिविटीज़ कराना चाहते हो आप या कम कराना चाहते हो, उनकी कॉस्ट अगर ज़्यादा है तो भी उसके लिए पहले से कुछ अनएक्सपेक्टेड जो खर्चे होते हैं उसके लिए भी आपको एक बजट प्रिपेयर करना है। तो इन सारी चीज़ों को मिलाकर आपका एक बजट प्रिपेयर होगा। अब कैसे बजट को प्रिपेयर करते हैं ये चीज़ आप जो है यूट्यूब पे ज़रूर देख लेना। और एक मेरे बच्चा जो स्टूडेंट है पिछले साल का, जो मतलब आपके सीनियर हैं, उन्होंने भी शेयर किया था कि किस तरीके से मतलब बजट, उनको भी सेम यही मिला था बजट को लेकर, बस टाइमिंग वगैरह चेंज कर दी होगी, बच्चे जो हैं तीस नहीं होंगे, कम होंगे या ज़्यादा होंगे, इस तरीके से। तो उसका भी मैं, अगर आप बोलोगे कि शेयर करो तो मैं शेयर ज़रूर कर दूंगी कि किस तरीके से आप बजट को लेकर एक अपना प्रोजेक्ट बना सकते हो। प्लीज़ बट उसकी कॉपी मत करना अगर मैं शेयर करूँ तो, मतलब अपना थोड़ा सा डिफरेंट रखना। उसके बाद इन्होंने बोला है you will, you will be evaluated based on your creativity, assumptions and while creating the budget and the factors associated with the complete planning processing. आपको जो है किससे एवोल्यूट किया जाएगा, आपकी क्रिएटिविटी से, एजप्शंस से, आपके सोचने समझने की शक्ति से, ठीक है, और किस तरीके से आप बजट्स को क्रिएट कर रहे हो, उसके फैक्टर्स क्या क्या रहते हैं, उस तरीके से आपकी पूरी प्लानिंग को देखकर आपको एवोल्यूट किया जाएगा, ठीक। और एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं भाई आपसे कि जो create a project on a A four pages, आप जो है ए फोर पेजेस पर क्रिएट कर सकते हो, एक्सेल पर कर सकते हो, गूगल शीट्स पर कर सकते हो, showcase, showcasing all the steps in evaluating the budget. आपको हर स्टेप्स को जो है बजट में शो uh, करना चाहिए। Use creative visuals and clear explanation. आप विजुअल्स का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि अगर आप किसी हिल स्टेशन की बात कर रहे हो और कोई भी वो जगह है, मान लीजिए आप नैनीताल ले रहे हो मान लो, तो उसमें नैनी झील नहीं दिखाओगे तो क्या दिखाओगे, है ना, वो भी दिखाओगे। और एक गिरजा जी का मंदिर होता है वो भी दिखाओगे, है ना। तो ये दो तीन चीज़ें होती हैं, तो उसके आप विजुअल्स लगा सकते हो। विजुअल्स का मतलब होता है फोटोज़ वगैरह लगाना, तो वो आप लगा सकते हो और उसकी क्लियर एक्सप्लेनेशन आप दे सकते हो। Mention all the assumptions clearly, आपको सारे एजप्शंस को क्लियरली मेंशन करना होगा। The assumption should be close to realistic amounts, और ये सारे जो एजप्शंस हैं ये रियलिस्टिक अमाउंट के होने चाहिए। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि आप बजट जो है दस लाख का तैयार नहीं कर सकते, ये चीज़ याद रखना। बजट जो है रियलिस्टिक होना चाहिए कि एक स्कूल कितना खर्चा कर सकता है एक ट्रिप पर, ठीक। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपसे पूछी जाएंगी, आपको ये सारी चीज़ें लेकर जानी है वहाँ पर, प्रोजेक्ट को लेकर जाना है, और INTERVIEW जब आपका होगा सेम डे तो आपसे इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। इसमें भी आपको इवेल्यूट किया जाएगा कि आप किस तरीके से जो है इवेल्यूशन करते हैं कॉस्ट का, क्रिएटिविटी कितनी है आपके अंदर, क्लियरिटी कितनी है आपके अंदर, और प्रेजेंटेशन, आप अपनी प्रेजेंटेशन कैसे देते हो वो सब भी देखा जाएगा, ठीक। उसके बाद थर्ड आपका प्रॉम्प्ट है create a pseudo code and a flow chart. अब pseudo code and a flow chart का मैं एक यहाँ पे फोटो लगा दूंगी, आपको शो हो जाएगा। देखो जितना मुझे समझ में आया है मैं उतना बता सकती हूँ, बिकॉज मैं इस फील्ड में नहीं हूँ तो मेरे को इतना आइडिया नहीं है। बट इसमें सिंपली क्या है कि आपको जो है एक इंग्लिश प्रोग्रामिंग की जो कोड्स होते हैं उसको पासवर्ड में लिखना होता है, करेक्ट पासवर्ड में, रॉन्ग पासवर्ड में, इस तरीके से आपको करना होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कुछ पासवर्ड्स भी दिए हुए हैं, ये यहाँ पर दिए हुए हैं पासवर्ड्स, ठीक है। तो ये पासवर्ड्स इन्होंने बताया है कि Um, we want to set a couple of restrictions such as that the password must be at at least 8 characters and contain a number with the first letter of the password should be capital, then the following passwords would be valid. ये जो पासवर्ड्स हैं ये, अ, आपको एग्जाम्पल के लिए दिए गए हैं कि जो आपका पासवर्ड होगा वो 8 उन कैरेक्टर्स का होना चाहिए। उसमें जो है फर्स्ट जो आपका लेटर होना चाहिए वो आपका क्या होना चाहिए, कैपिटल लेटर होना चाहिए, जो कि यहाँ पे आपको शो किया हुआ है। तो इस तरीके से आप बना सकते हो, ये वैलिड है। अगर रॉन्ग पासवर्ड्स की बात की जाए तो वो ये आपको दिए हुए हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो इस इंस्ट्रक्शंस को पूरा फॉलो करना है। अभी मैं पढ़कर पूरा बता देती हूँ आपको, और पिक्चर भी मेरे ख्याल से आपने देख ली होगी। तो flow charts are diagram showing the exact sequence of logical steps. Flow chart simply आपको पता है फ्लो चार्ट कैसा होता है। जैसे कि मान लीजिए मेरे को पूरा लेसन समझाना है तो उसके लिए मैं एक माइंड मैपिंग बना देती हूँ कि इस तरीके से टेबल करके, इस तरीके से टेबल कर दी, ठीक है, फिर इस तरीके से टेबल कर दी, फिर और मैंने यहाँ पे टेबल बना दी एक और ब-, ऐसे एरो करके, ठीक, इस, इस तरीके से। तो इनको हम कुछ फ्लो चार्ट का नाम दे देते हैं। तो वही सेम चीज़ है कि आप सीक्वेंस वाइज दिखा रहे हो शॉर्ट में, and they use geometrical shapes. आप ज्योमेट्रिकल शेप्स का यूज़ करोगे and arrows to show processes, relationships and data process follow. ठीक है, आपको जो है शेप्स का, एरोज का और जो, अ, रिलेशनशिप्स और डेटा प्रोसेस जो होता है उसके फ्लो चार्ट के लिए उसमें ज्योमेट्रिकल शेप्स का यूज़ करना है। In other words flow chart depict decision and their results. और फ्लो चार्ट जो है सिंपली कि उनका क्या डिसीजन रहता है वो सब कुछ आपको उसमें शो करना है। ओके, तो इन्होंने बताया कि जो पीसीओ कोड होता है, अ, या फिर इसको जो भी प्रोनाउंस करते हैं, I don't know, मुझे फाइन मतलब मुझे पक्के से नहीं पता है इसका, लेकिन मैं इसके बारे में सर्च किया था गूगल पे, तो आप भी सर्च कर सकते हो क्योंकि आपके पास भी गूगल है। प्लीज़ मैं तो कहती हूँ कि प्रोजेक्ट बनाने से पहले ज़रूर सर्च करो हर चीज़ को, तभी क्लियर होगा। ठीक है, तो ये जो है ये वे होता है राइटिंग, अ, प्रोग्रामिंग कोड, किसी भी, अ, प्रोग्रामिंग कोड को जो है राइट करने का, वो भी इंग्लिश में। और यहाँ पे कुछ आपको एग्जाम्पल्स जो है दिए हुए हैं एरिया वाइज, जैसे कि get the length of the one side, multiply the length by itself, store the, uh, result in a variable called area and display the area. तो ये मुझे कुछ खास समझ में आया नहीं है, तो मैं भाई गलत नहीं बताऊंगी, ठीक। तो मैं पहले सिंपली बता रही हूँ, मतलब मेरे को जितना समझ में आया मैंने आपको उतना बताया है। उसके बाद यहाँ पर वही सेम चीज़ है कि क्या क्या एक्सपेक्ट किया जाता है, तो एक्सपेक्टेशंस आप खुद रीड कर सकते हो, ठीक। उसके बाद बात करते हैं, क्योंकि वीडियो लॉन्ग हो रही है तो मैं थोड़ा जल्दी करने की कोशिश कर रही हूँ। नेक्स्ट है create a prototype, uh, prototype on working model. दोबारा से वर्किंग मॉडल की बात की गई है, poster for search, rescue and evacuation operations. यहाँ पर जो है आपको क-, कोई वर्किंग मॉडल या फिर कोई पोस्टर सर्च के लिए या फिर कोई रेस्क्यू या कोई इवैक-, अ, इवैक्यूएशन ऑपरेशंस जो है वो बनाने हैं, वो क्रिएट करने हैं। तो वो यहाँ पे आपको, अ, कुछ चीज़ें दी हुई हैं। टास्क क्या है, देखो आपको पता है हमारी जो नॉर्थ इंडिया है उसमें कितने सारे डिजास्टर्स होते रहते हैं, कभी कुछ आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है, कभी लैंडस्लाइड्स हो जाती है, कभी अर्थक्वेक आ जाता है, कभी बाढ़ आ जाती है। ये सारी चीज़ें जो हैं डिजास्टर यानी कि आपदाएं के अंदर आते हैं। तो इन्होंने बताया कि स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, ठीक है, ये पूरा इनका नाम बताया, नेशनल के लिए ये नाम बताया है, दो नाम बताए हैं। Agencies play a vital role in our rescue operations. तो ये जो दो एजेंसीज हैं, स्टेट वाली और नेशनल वाली, ये दोनों जो है काफ़ी अच्छा रोल प्ले करती हैं, अ, रेस्क्यू ऑपरेशंस में। तो यहाँ पे बताया टू हेल्प दीज एजेंसीज, आपको इन एजेंसीज की हेल्प करनी है मान लो, और एक ऑपरेशन को इम्प्लीमेंट करना है। What type of robot system do you think are necessary to enhance the capabilities in ensuring safety, surveillance and effective disaster management? आप डिजास्टर मैनेज किस तरीके से कर सकते हो, उसके लिए आप एक रोबोटिक, अ, सिस्टम जो है वो दे सकते हो। क्या क्या उसमें ज़रूरतें होती हैं, आ, किस किस चीज़ में, अ, कैपेबल हैं, ये चीज़ देखने के लिए कैसे हम अपनी, अ, सेफ्टी जो है उसको रख सकते हैं। तो ये जो है आप ये सब गाइड करने में एजेंसीज को हेल्प कर सकते हो अपने मॉडल के थ्रू। और ये मॉडल वर्किंग है, यानी कि वो चलता फिरता होना चाहिए, मतलब ये समझ लो, मतलब ये नहीं है कि वो भाग रहा है दौड़ रहा है, मतलब वो काम कर रहा है, जैसे कोई भी मॉडल काम करता है, जैसे आप शॉप्स में देखते हो तो कुछ वर्किंग मॉडल्स होते हैं इस तरीके से। वर्किंग मॉडल क्या होता है अगर किसी को ना समझ में आए तो अगेन कहूँगी गूगल मारो और जल्दी से सर्च कर लो, ठीक। उसके बाद फिर बताया है इन्होंने <clears throat> propose one innovative robotic solution tailored for search, rescue and evacuation operations, considering the challenging terrain and urgent needs during such emergencies. In emergencies के थ्रू क्या क्या चीज़ें यूज़ होती हैं सर्च एंड रेस्क्यू के लिए, वो, वो सब आपको यहाँ पे देखना है, एक रोबोटिक सॉल्यूशन देखना है, बेसिकली बात ये की गई है। Use your creative and technical skills to design a prototype और वर्किंग मॉडल पोस्टर। आप चाहे कोई वर्किंग मॉडल यूज़ कर सकते हो, चाहे कोई पोस्टर यूज़ कर सकते हो, बट आपको इसे क्रिएट करना है, ठीक है। इसमें वर्किंग मॉडल और पोस्टर जो है, पोस्टर जो है उसके बीच में क्या दिया गया है, उसके बीच में आपको चॉइस दी गई है। चाहे तो कोई पोस्टर बना लो, चाहे कोई वर्किंग मॉडल बना लो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। एक्सपेक्ट क्या किया जाता है, एक्सपेक्ट किया, किया जाता है कि आप जो है स्टूडेंट्स कैन मेक चार्ट्स, आप इसमें कोई चार्ट्स बना सकते हो, कोई ड्राइंग बना सकते हो, राइट अप कर सकते हो, कोई भी, अ, फाइल वगैरह बना सकते हो। तो ये चीज़ें आप जो है इसमें इंक्लूड कर सकते हो, ठीक। पोस्टर्स बना सकते हो सॉल्यूशन के लिए। सेकंड उन्होंने कहा है कि आप कोई रोबोटिक सॉल्यूशन बना सकते हो, जैसे कि ड्रोन। ड्रोन जो है सबने देखा हुआ है, ड्रोन कैमरा भी देखा हुआ है, वैसे भी ड्रोन देखे हुए हैं आप सभी ने। तो इस तरीके का अगर कोई इतने, किसी के अंदर इतनी टेक्नोलॉजी है इतनी टेक्निकल स्किल्स है तो वो ऑब्वियसली इसको बना सकता है। बट मैं रिकमेंड ये करूंगी कि बच्चे ये सोच रहे होंगे कि अगर हम कोई वर्किंग मॉडल बनाएंगे तो हमारा इफेक्टिव ज़्यादा लगेगा। तो देखो बच्चों, ये मत सोचो, आपको अगर चॉइस दी गई है इसका मतलब पोस्टर्स एंड चार्ट्स को भी उतने ही नंबर मिलेंगे जितने वर्किंग मॉडल को मिलेंगे, ठीक। तो अगर आप वर्किंग मॉडल में अच्छे हो तो ही उसे बनाना, वरना आप चार्ट्स वगैरह भी बना सकते हो, बट प्रॉपरली क्लियरली चीज़ें, बातें अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, वो सब करना है आपको, ठीक है। और अपना इफेक्टिव बनाना है, दिखने में इफेक्टिव होना चाहिए, और ऐसा ना हो कि दिखने दिखने में इफेक्टिव हो, वैसे भी उसका काम भी अच्छा होना चाहिए, ठीक। उसके बाद एक और एक्सपेक्ट किया जा रहा है आपसे कि they can also make models of robots which can help in such disaster situations. आप जो है रोबोट्स बनाना चाहें तो भी बना सकते हो जो कि इन सिचुएशंस में हेल्प कर सकते हैं। अब रोबोट्स का तो सबको पता ही होगा कि क्या होते हैं, कैसे होते हैं। नाउ नेक्स्ट टॉपिक, ये काफ़ी ईजी है और पिछले साल ये हुआ था, ठीक है, पिछले साल भी ये सेम टॉपिक था। इस साल आपको बोला गया design the packaging of a new noodle flavour. आपको जो है किसी न्यू नूडल फ्लेवर के बारे में एक पैकेजिंग डिजाइन करनी है। पैकेजिंग बेसिकली होता क्या है, देखो आप जो है कोई भी बाहर से नूडल्स का पैकेट उठाकर ला रहे हो तो उसके ऊपर की जो पैकेजिंग होती है उस पर बहुत कुछ लिखा हुआ होता है, उस प्रोडक्ट का नाम लिखा होता है, उस प्रोडक्ट्स की सारी डिटेल्स होते हैं, इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उसके न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ होती हैं, उसकी एक्सपायरी डेट होती है, उसका मैन्युफैक्चरिंग का डेट होता है, उसका एमआरपी होता है, और एक आपका जो है स्टैंडर्ड मार्क होता है एफ एस एस ए आई, या फिर और दो तीन चीज़ें होती हैं ऐसी ही। तो ये सब चीज़ें होनी ज़रूरी है। तो उसके लिए क्या करोगे, अगर ये मॉडल आपको तैयार करना है, डिज़ाइन करना है, तो आप क्या कर सकते हो, बाहर से कुछ भी खरीद कर लाओ, किसी नूडल का पैकेट उठा लो, जैसे कि यप्पी नूडल्स का उठा लाओ, मैगी का उठा लाओ, यहाँ पे प्रमोशन नहीं कर रही हूँ मैं, ठीक, तो किसी का भी उठा कर ला सकते हो। वैसे आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कि आपको कौन सा अच्छा लगता है खाने में। मुझे यप्पी, मतलब पर्सनली मुझे अपना यप्पी नूडल्स अच्छे लगते हैं, ठीक। तो उठा कर लाओ, तो उसमें से आप बहुत सारी चीज़ें कॉपी कर सकते हो सेम टू सेम, बस अपने प्रोडक्ट का, अपने ब्रांड का नाम चेंज कर देना, ठीक है, इतनी कृपया करना, और अपने पैकेट का कलर चेंज कर देना। अगर आप यप्पी नूडल्स उठाकर लाए हो तो वो रेड कलर में होते हैं, तो रियल में रेड है तो आप उसको पिंक बना सकते हो या आप उसको ब्लू बना सकते हो, ठीक है, इस तरीके से करना, ओके। यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस दी हुई है कि आपको अपना फेवरेट ब्रांड जो है नूडल्स का उसे इमेजिन करके इंट्रोड्यूस कर देना एक न्यू फ्लेवर, और न्यू फ्लेवर, न्यू फ्लेवर होना चाहिए, मतलब कि जैसे फ्लेवर्स होते हैं ना कि आजकल बड़ा कोरियन को लेकर चला हुआ है, तो आजकल सब किमचीन वगैरह कुछ कुछ निकाल रहे हैं वेज में, नॉन वेज में, तो उसके अपने पसंद के अकॉर्डिंग निकाल देना नूडल्स में। मोस्टली तो वेज ही निकलते हैं इंडिया, इंडिया में, है ना। और और जैसे मसाला फ्लेवर होता है, खट्टा मीठा होता है, इस तरीके से फ्लेवर्स के नाम होते हैं कि जो आपका नूडल है उसमें से टेस्ट कैसा आएगा, तो मतलब उसका फ्लेवर कैसा है उसका भी नाम दिया हुआ होता है। तो ये चीज़ आपको लिखनी है, design a packaging of a new noodle flavour with with all the relevant information including the brand name, nutrition value and pricing. देखो तीन चीज़ इन्होंने बताई है, बाकी जो मैंने बताया वो भी लिखना है, ठीक, वो भी लिखना है। उसकी फ़ोटो अगर होगा पॉसिबल तो मैं ऐड कर दूंगी कि आप किस तरीके से न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ वगैरह लिख सकते हो, ठीक है। और इसको लेकर भी मेरे पास बच्चों के प्रोजेक्ट्स रखे हुए हैं, तो अगर आप सभी बोलोगे तो मैं इसके लिए एक वीडियो बना दूंगी। बस आप सभी को छोटा सा काम करना है, करनी है एक जल्दी सी कमेंट कि क्या आपको इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। तो मुझे बताना कि क्या आपको प्रॉम्प्ट फाइव जो है उससे रिलेटेड आपको कोई एग्जाम्पल के लिए वीडियो चाहिए या नहीं। मेरे पास रखे हुए हैं अभी फोटोग्राफ्स, तो मैं वो दिखा सकती हूँ। एक्सपेक्ट किया जाता है आपसे क्या कि आप जो है कितने क्रिएटिव हैं वो सब असेस किया जाएगा कि आप कितने अच्छे से अपनी इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट कर सकते हो। Flow of information and harmony between the different elements like branding, आप ब्रांडिंग कर सकते हो, इलस्ट्रेशन कर सकते हो और किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है वो सब आप उसमें काउंट मतलब ऐड कर सकते हो। और आप handmade the design of packaging package use sorry one second, the design of package should be entirely handmade using three A three paper. आप ए थ्री पेपर का यूज़ करके हैंडमेड उसको बना सकते हो। नाउ द ना ले <laughs> मैं क्या बोल रही हूँ पता नहीं। Now the next prompt is six, prompt है आपका सिक्स और ये जो है लास्ट है। क्या बोला, design a chair drawing inspiration from a natural object. Okay, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। क्या करना है आपको, इसमें ड्राइंग करनी है, सिंपली ड्राइंग करनी है एक नेचुरल ऑब्जेक्ट को लेकर। आपको ड्राइंग करनी है यहाँ पे चेयर की। अब आप सभी सोचेंगे वाह एक चेयर की ड्राइंग करनी है, वो तो मैं ऐसे चुटकियों में कर दूंगी या कर दूंगा। लेकिन ड्राइंग की चेयर, चेयर की ड्राइंग करने के लिए जो है आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसके लिए कुछ सिचुएशंस दी गई हैं, मतलब कि कुछ ट्विस्ट है आपकी एक्टिविटी में। और वो ट्विस्ट ये है कि आप इन तीनों में से किसी के लिए भी उसको ड्रॉ कर सकते हो। चाहे तो कोई एथलीट हो कि भाई कोई स्पोर्ट्स का एथलीट है, उसको मानो कोई क्रिकेटर है या कोई बास्केटबॉल में खेलता है वो है, ठीक है, उसको जो है रेस्ट करना है, ब्रेक मिला हुआ है, तो उसके लिए कैसी चेयर होनी चाहिए भाई, उसको रेस्ट करना है तो उसके लिए आरामदायक चेयर होनी चाहिए, है ना, अच्छी आरामदायक हो, उसको रिलीफ मिले चेयर पर बैठकर, तो ऐसी चेयर्स होनी चाहिए। नेक्स्ट है म्यूजिकल प्ले म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। अगर कोई म्यूजिकन है वो प्ले कर रहा है किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को, तो उसके लिए आप किस तरीके की चेयर कर सकते हो ड्रॉ, वो आप ड्रॉ करके लेके जा सकते हो। या फिर कोई आर्टिस्ट है जो कि पेंटिंग करता है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक ड्रॉ करनी है चेयर। तो इन तीनों में से कोई भी आप एक जो है उसको उठाकर और फिर कर सकते हो, ठीक।
और यहाँ पर जो है एक्सपेक्ट किया जा रहा है आप सभी से कि आप कोई प्रोटोटाइप ऑफ द चेयर की ओ आर बना सकते हो, कोई a detailed sketch of the chair including different views. आप उसके डिफरेंट व्यूज़ दिखा सकते हो कि भाई वो इस साइड से कैसी लगती दिखने में, वो इस साइड से कैसी लगती दिखने में, इस साइड से कैसी लगती, इस तरीके से आप उसके डिफरेंट व्यूज़ दिखा सकते हो। अच्छा सा एक स्केच बना सकते हो और अपने डिफरेंट मटेरियल्स को आप यूज़ कर सकते हो जो कि आपके घर पे अवेलेबल होते हैं, कार्डबोर्ड वगैरह उसको भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और स्टूडेंट को यहाँ पर स्टूडेंट के अगेन क्रिएटिविटी को चेक किया जाएगा। नाउ नेक्स्ट बोला है इंक्लूड अ राइट अप, आपको एक राइट अप भी इंक्लूड करना है विद इन 250 वर्ड्स। आप 250 वर्ड्स का एक राइट अप इंक्लूड कर सकते हो, कॉन्सेप्ट बिहाइंड द डिज़ाइन, कि आपने जो डिज़ाइन uh, लिखा बना, बनाया है तो उसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है वो आप 250 वर्ड्स में लिख सकते हो। 250 वर्ड्स का मतलब सिंपली आपको 25 लाइनों में लिखना है, 25 लाइनों में, 25 से 30 में लिख देना, नो प्रॉब्लम, 25 से 30 लाइनों में आप उसको लिख सकते हो। और बच्चों, अ, कुछ बच्चों को ये होगा कि मैम क्या हम हिंदी में लिख सकते हैं या हमें सिर्फ इंग्लिश में ही लिखना है, तो मैं पहले भी कहती हूँ और मैं अभी भी कह रही हूँ कि आप हिंदी में भी लिख सकते हो और इंग्लिश में भी लिख सकते हो। बस, अ, शर्त ये होती है कि चाहे तो हिंदी का यूज़ करो चाहे इंग्लिश का यूज़ करो, मतलब लिखने में ऐसा ना हो कि कहीं आपने ये लिख दिया कि मैंने मतलब जो भी आपका है और फिर उसके बाद आपने इंग्लिश का वर्ड यूज़ कर दिया, ये गलती मत करना, ये सबसे बुरी और बड़ी मिस्टेक होती है, ये मत करना। यहाँ पे आपके सारे मैंने क्लियर कर दिए हैं प्रोजेक्ट को लेकर डाउट्स। मेरे ख्याल से अब कुछ भी आपको ऐसा नहीं होगा कि जो आपको समझ में ना आया हो। तो जल्दी से आप सभी इस वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स में शेयर करो। मेरा गला बिल्कुल सूख चुका है और अब मुझे पानी पीना है, मुझे बहुत तेज़ प्यास लगी है। तो चलिए मैं तो मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी INTERVIEW वाली वीडियो को ज़रूर देखो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और उसके बीटीएस का लिंक भी मैं डाल दूंगी, जब टाइम मिले तो देख लेना, कोई फोर्स नहीं है, ठीक है। तो चलिए, thank you so much for watching this video, stay tuned.